Good morning. Corona patients के लिए एक बहुत बड़ी राहत की खबर है। कम लक्षणों वाले, कम जटिलता वाले और सिम्टोमेटिक पेशेंट्स जो हैं वो अब होटलों में रहकर भी अपना इलाज करा सकते हैं। इस संबंध में शासनादेश भी जारी हो गया है। तो वह ये जानते हैं इसके बारे में क्या है व्यवस्था, कैसे इसका लाभ ले सकते हैं। जो लोग सक्षम हैं और जो होटलों में रह कर के इलाज कराना चाहते हैं, आइसोलेशन में होटलों में रहना चाहते हैं, तो उनके लिए अच्छी न्यूज़ है। तो चलिए जानते हैं विस्तार से। लेकिन अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही नई नई जानकारियाँ, लेटेस्ट अपडेट्स आपको लगातार मिलते रहें। तो आपको बता दें कि प्रदेश में लखनऊ और गाज़ियाबाद के बाद बिना जटिलता वाले कोरोना पेशेंट शेष सभी जनपदों में चिन्हित होटलों में रहकर अपना इलाज करा सकेंगे। इसके लिए शासनादेश जारी कर दिया गया है। यानी उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में जिन होटलों को जिला प्रशासन के द्वारा चिन्हित किया जाएगा, उन होटलों में रह करके कोरोना के पेशेंट्स इलाज करा सकते हैं जो वहां पर रहना चाहें। राज्य के अपर मुख्य सचिव चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने रविवार को बताया कि सेमी पेड फैसिलिटी के लिए लखनऊ और गाजियाबाद की तर्ज पर अन्य जनपदों से भी लगातार मांग आने के मद्देनज़र शासन ने ये फैसला किया है। इसलिए अब पूरे प्रदेश में इस सुविधा का लाभ लोग उठा सकेंगे। इसके लिए संबंधित जिलाधिकारी शासन के निर्देशों के मुताबिक किसी होटल से दर निर्धारित करेंगे, जिसके बाद ASYMPTOMATIC मरीजों का वहां इलाज किया जा सकेगा। तो आइए जान लेते हैं कि इन होटल्स में क्या खर्च आएगा इलाज कराने का। उन्होंने बताया कि जो लोग चिकित्सा के दौरान चिकित्सीय सुविधाओं के अतिरिक्त अन्य सेवाओं का लाभ लेना चाहते हैं, उनके लिए स्वास्थ्य विभाग ने एल वन प्लस स्तर की ये नई व्यवस्था शुरू की गई है। अब आप ध्यान दीजिएगा, समझने वाली बात है कि इन होटलों में मरीजों को चिकित्सीय व्यवस्था राज्य सरकार की ओर से दी जाएगी, जिसमें डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिकल टीम लगाई जाएगी। इसके लिए प्रतीकात्मक रूप से एक मुश्त दो हज़ार रुपये लिए जाएंगे।
कहने का मतलब ये है कि अगर आप कोविड केयर सेंटर में नहीं जाना चाहते हैं, आप आइसोलेशन में होटल में रह कर के इलाज कराना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके लिए ये व्यवस्था की गई है। प्रतीकात्मक रूप से टोकन मनी के रूप में आपसे दो हज़ार रुपये लिया जाएगा। बाकी सारी व्यवस्था मेडिकल TREATMENT की, डॉक्टर की, नर्स की, पैरामेडिकल टीम, ये सारी व्यवस्था जो है राज्य सरकार की ओर से होगी। जैसे कोविड केयर सेंटर में होता है वैसे ही यहाँ पर भी होगा। आप ये भी जान लीजिए कि कितना इसका किराया होगा। तो डबल ऑक्यूपेंसी के लिए दो हज़ार रुपये प्रतिदिन देना होगा, जिसे आप कहते हैं कि जिसमें दो लोग रह सकते हैं वहाँ पर उसमें जो है, या डबल बेड आप जिसे कहते हैं, तो उसमें दो हज़ार रुपये पर डे देना होगा। और होटल के अधिकतम 25 प्रतिशत कक्ष सिंगल ऑक्यूपेंसी पर, यानी 100 कमरे अगर हैं तो 25 कमरे जो हैं वो सिंगल बेड के होंगे और वो महिलाओं, छोटे बच्चों, 50 से पैंसठ वर्ष के व्यक्तियों को दिए जाएंगे और बाकी जो 75 प्रतिशत हैं वो डबल ऑक्यूपेंसी यानी कि डबल बेड वाले रूम्स होंगे और उनका एक दिन का किराया दो हज़ार रुपये होगा। ध्यान देने वाली बात है कि ये किराया जो है आपकी इच्छा पर है, अगर आप वहाँ पर रह कर के इलाज कराना चाहते हैं तो आपको देना है, अदरवाइज़ तो आप कोविड केयर सेंटर में एडमिट हो सकते हैं, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ भी केवल आपको होटल का किराया देना है, TREATMENT गवर्नमेंट कराएगी। अब आइए जान लेते हैं कि किन व्यक्तियों को अलाउ नहीं किया जाएगा इन होटल्स में रुकने के लिए। अपर मुख्य सचिव चिकित्सा एवं स्वास्थ्य ने बताया कि पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को, गर्भवती महिलाओं को, असाध्य रोग से ग्रस्त रोगियों को और अभिभावक रहित छोटे बच्चों को यहाँ भर्ती नहीं किया जाएगा। जो लोग 65 प्लस हैं या गर्भवती महिला हैं या असाध्य रोग से ग्रस्त हैं या ऐसे बच्चे जिनके साथ उनके गार्जियंस नहीं रह रहे हैं, नहीं रहना चाहते हैं, तो उनको होटल्स में एडमिट नहीं किया जाएगा। एल वन प्लस स्तर की इन सुविधाओं पर कोविड केयर सेंटर के समस्त प्रोटोकॉल का पालन सुनिश्चित किया जाएगा। जिन नियमों का पालन कोविड केयर सेंटर पर किया जाता है, उन्हीं नियमों का पालन एल वन प्लस स्तर के होटल्स में भी किया जाएगा।
किसी भी मरीज की तबीयत बिगड़ने की आशंका होने पर तुरंत एल टू अथवा एल थ्री अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया जाएगा और ऐसी स्थिति में अवशेष धनराशि होटल प्रशासन द्वारा वापस कर दी जाएगी। ये सुविधा वैकल्पिक है, जो इसे लेना चाहते हैं उन्हीं के लिए है, बाकी सरकार अपने स्तर पर सभी का निःशुल्क इलाज कर रही है। मतलब ये होटल में रहने के लिए जो लोग इंटरेस्टेड हैं, जो लोग रहना चाहते हैं, उन्हीं के लिए ये सुविधा है कि वो कमरे का किराया पे करें और वहाँ रहें और उनका इलाज जो है वो सरकारी खर्चे पर होगा। तो आइए जान लेते हैं कि इस शासनादेश में और क्या-क्या बातें बताई गई। तो जनपदों में एकीकृत कमांड सेंटर की स्थापना का भी शासनादेश जारी हुआ है। राज्य में मेडिकल स्क्रीनिंग, एम्बुलेंस सेवा, संचारी रोग, स्वच्छता, दवाई, अस्पताल व्यवस्था, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, सर्विलांस जैसी गतिविधियों के संबंध में सभी जनपदों में एकीकृत कमांड सेंटर की स्थापना का भी शासनादेश जारी किया गया है। यानी इसका मतलब कि ये सारी जो सुविधाएँ हैं वो एक ही कंट्रोल में, एक ही सेंटर के कंट्रोल में रहेंगी, अलग-अलग इसका कंट्रोल नहीं होगा और इसके लिए एकीकृत कमांड सेंटर की स्थापना की जाएगी। इसकी स्थापना जिलाधिकारी के स्तर पर होगी और इस कमांड सेंटर से प्रशासन, पुलिस, स्वास्थ्य, नगर विकास, ग्राम पंचायत और अन्य विभागों के अधिकारी जुड़े रहेंगे और वहीं राज्य मुख्यालय पर भी एकीकृत कमांड सेंटर की स्थापना की जाएगी। तो जिला लेवल पर जो कमांड सेंटर की स्थापना होगी वो इन सभी विभागों के अधिकारियों पर कंट्रोल करेगा, नियंत्रण करेगा, उन्हें डायरेक्शन देगा कि क्या करना है, क्या व्यवस्था रखनी है, कैसे TREATMENT होगा। ये सारी चीज़ें जो है एकीकृत कमांड सेंटर से ही डिसाइड होंगी और वहीं से कंट्रोल होंगी। तो ये थी लेटेस्ट जानकारी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी मिल जाए। Okay, thank you.